क्या है जनधन खाता योजना? जैसा कि सरकारों ने कई बार आम आदमी को कई योजनाओं का फायदा देने की कोशिश की, जिसमें साफ साफ बिचौलियों की धांधली देखने को मिली। इसके लिए एक ऐसी योजना की जरूरत थी जिसमें आम जन के हाथ में पूरा लाभ मिल सके। काफ़ी बातों को देखा गया कि आम आदमी की पहचान आदमी की पहचान आधार कार्ड बनता जा रहा है, इसलिए बैंक को ही इस योजना का पैसे बांटने का उपक्रम माना गया। जैसा कि जनधन खातों में बिना किसी जैसा कि जनधन खाता जिसको बिना किसी जमा किए खोला जा सकता है, जीरो बैलेंस खाता नाम से भी जाना जाता है। जनधन खाता खोलने वाले डॉक्यूमेंट्स क्या है? जी हाँ दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि जनधन खाता खोलने वाले डॉक्यूमेंट्स हैं तो हैं क्या। जनधन खाता खोलने के लिए एक आधार कार्ड की जरूरत होती है और एक पासपोर्ट साइज के फोटो की। अब चूंकि हर आदमी को सुरक्षा, धन की सुरक्षा के लिए जनधन खाता खोलना चाहिए। इस पर छः महीने तक नियमित पैसे जमा करने पर लोन भी मिल जाता है दस हज़ार रुपये तक का। शर्त यह है कि वह व्यक्ति विशेष निश्चित रूप से पैसा जमा करा दे लोन लिया हुआ, जो कि उसने लोन लिया है कि निश्चित रूप से जमा करा दे लोन लिया हुआ राशि, तो बैंक जरूर दे देगा उसे पुनः भी पैसे। अब बात आती है कि हर आद, आम आदमी को इस योजना में खाता खुलवाने के लिए आप देख सकते हैं डीके गूगल में डाल के DK Hindi news dot com website, जी हाँ W W W dot D K Hindi news dot com website, जिससे क्या है आपको जनधन खाता खोलने के लिए मैंने लिंक फॉर्म लेना है तो उसके लिए भी लिंक दे रखा है। जैसा कि आप देख रहे हैं जनधन खाता खोलने वाले डॉक्यूमेंट्स क्या हैं, यहाँ डॉक्यूमेंट्स है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक फॉर्म भी मिल जाएगा जनधन खाते का। कौन सा है वो फॉर्म, तो चलिए देखते हैं कि वो फॉर्म हमें डाउनलोड होके इस तरह का फॉर्म हमें मिल जाएगा जनधन खाते का, जिसमें आप देख रहे हैं कि सबसे पहले क्या करना होगा, एक फोटो, जी हाँ फोटो चिपकानी होगी और ऊपर लिखा है बैंक का नाम, जिस बैंक में आप खाता खोलना चाह रहे हैं, फिर है दिनांक, उससे उसके बाद है शाखा का नाम, गांव या शहर, उपजिला, ब्लॉक का नाम, जिले का नाम, राज्य का नाम। जी हाँ दोस्तों, आप घर बैठे इस फॉर्म को भर सकते हैं। फॉर्म को डाउनलोड करके प्रिंट निकलवा के अब जिला राज्य भर के इसमें क्या है, वार्ड नंबर आदि भी हो तो भर दे, ग्राम कोड हो, शहर कोड हो, ग्राम या शहर का नाम भर दे। इसके बाद आपका नाम आएगा पूरा नाम, जैसा कि आप श्री हैं या श्रीमती हैं या सुश्री हैं। जी प्रथम जैसे आपका पहला नाम का अक्षर ये आएगा, जैसे मान लीजिए रामलाल शर्मा नाम है तो रामलाल या राम यहाँ आएगा, मध्यम में लाल आएगा और अंतिम में शर्मा आएगा। इसके बाद आता है वैवाहिक स्थिति। वैवाहिक स्थिति है तो यहाँ बताएं, लिंग यानी पुरुष है या महिला है यहाँ पर बताना होगा। पति पत्नी का नाम यहाँ पर लिखना होगा, पता लिखना होगा, पिन कोड लिखना होगा, टेलीफोन या मोबाइल नंबर लिखने होंगे और अपनी जन्मतिथि भी लिखनी होगी। आधार नंबर लिखने होंगे, पैन नंबर लिखने होंगे। मनरेगा जॉब कार्ड है तो वह भी संख्या लिख सकते हैं। इसके बाद आता है पेशा या व्यवसाय। जी हाँ, क्या आप मजदूरी करते हैं या जो भी काम करते हैं उसके बारे में लिखना होगा। वार्षिक आय कितनी है, आश्रितों की संख्या कितनी है, संपत्ति का ब्यौरा भी आपको देना होगा। जी हाँ, अपना घर है या नहीं है इसके बारे में भी बताना होगा। परिवार के सदस्यों के नाम पर वर्तमान खाता आपका खुला हुआ है या नहीं हुआ है इसके बारे में बताना होगा। यदि खाता है तो उस खाते संख्या को लिखना होगा। इसके बाद आपको एक आवेदक के हस्ताक्षर की जगह साइन करने होंगे और अगर पढ़े लिखे नहीं हैं तो पुरुष हैं तो बाएं हाथ का अंगूठा लगाएंगे और स्त्री है तो दाएं हाथ का अंगूठा लगाएंगे। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद भी एक और कॉलम आ जाता है कि नॉमिनी का नामांकित व्यक्ति का नाम, जैसे आप शादीशुदा हैं तो पत्नी का नाम लिखेंगे या फिर अविवाहित हैं तो अपनी माता पिता का नाम लिखेंगे। संबंध, आयु, जन्मतिथि आदि का ब्यौरा भर के स्थान और दिनांक भरते हुए आवेदक के नीचे हस्ताक्षर वाली जगह पर भी पुनः साइन या अंगूठा लगाते हुए इस फार्म को विभिन्न डॉक्यूमेंट जैसे कि आधार कार्ड की फोटोकॉपी, राशन कार्ड की फोटोकॉपी और फोटो के साथ बैंक में जमा कर देना है। तो इस तरह आपका pm jan dhan khata योजना में बैंक खाता खुल जाएगा दो तीन दिन की प्रोसेस के बाद, जब अधिकारी कर्मचारी उसको प्रोसेस में कर देंगे। तो ये थी बड़ी योजना। इसी के साथ सब्सक्राइब कर ले DK Hindi news YouTube channel को, ताकि आपको मिलती रहे अच्छी और ख़ास योजना की जानकारियाँ।